कि यार हो चुका है लोडिंग के लिए देखें वेल्कम टो बैक मैं चानल और अभी मैं आ चुकी हूं शौका घाट पे जहां पर लगडी की सभी चीज़ें मिल जाएंगी आपको देखें हैं आप लगडी चीज़ें बनती भी हैं और बिक्ती भी हैं कि मैंनेफ्लेक्टरिंग भी होती है और पर्शेसिंग भी होती है जिसके आपको चीज़ें बन रही है चौकिया है यहां पर इसी का है इसका नाम चौका घाट है एस वह आज यहां पर लकड़ी की सारी च이जrek से आपको बंती हुए विल जाहेंगी चोकिया अलमारी टेबल ऊसी ज़ब्स चाहिए वह आपको यही पर की और वहां सही दामें पर मिल जाएइंगी क्योंकि यहां पर साइच से बनती हैं यह आप देख सकते हैं मिनुफ्रेक्ट्रिंग यहां होती है तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर गिसाय चल ले लकड़ों की यहां पर यहां पर आती है करती है पुरा काम का पुरा प्रोसेस यहीं पर होता है यह आप देख सकते हैं यहां यहां लकड़ियां रखी हुई है उनको काटेंगे छाटेंगे इसका चिलाई करेंगे पर चिकली कर देंगे और उसके बाद फिर पुरा को तयार करेंगे यह देखिए हैं बिर्स त्यार करेंगे यह पुरा चुका घाटेंगे वह दिखा रही हो आपको मार्केट जहां से आप भोल से अप्राइज में चौकियार टेबल पुर्सी वेया खाई सकते हैं और यहां पर आप देखिए यहां पर तयार माल लखा गया है देखिए हर तरग के टेबल यहां पर रखे गए हैं फुर्सिया हैं जो आपको सही रेट में यहां पर मिल जाएंगी यह आपका चुकाखट पुल है पुल के ठीक नीचे आपको तब साय दुकाने चौकियों की मिलने वाली हैं यह आप देख सकते हैं हर तरह की चीज़ें यहां पर आपको मिल जाएंगी लकड़ संबंदित तो रहें मार्केट इतना बड़ा है और यहां पर आप देखिए यह आपका आरा मसीन यहां पर अंदर लकडी को बड़े-बड़े तुक्रों में कट कर देते हैं तो यह आरा मसीन यहां शलता है जैसा कि यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां बड़ी-बड़ी मसीन लगी आरा मसीन जाहां लगड़ी की कटाई होती है देखिए कि देखिए अभी मसीन बंद है और यहां नॉन स्टॉप लकड़ी की चिलाई देखिए कि बड़ी मसीन है यहां पर है लकड़ी को काटने के लिए देखिए तो यहां पर आप देख सकते हैं यह बहुत बड़ी फर्म है यहां पर लगड़ी की कटिंग होती है अब फिर्स बनती है पुरा मनिफ्रेक्चरिंग वाला काम होता है यह आप देख सकते हैं यहां पर कि देखिए कितने बड़ी बड़ी सी मशीन है यहां लगाई गई है इस पर कटाई छटाई सब होती है यह देखिए कितने मेहनत वाला और कितना हुनर वाला काम है यह आप देख सकते हैं और इस जब त्यार हो जाएंगी तो फनेशिंग के साथ कुछ ऐसी दिखते हैं तो जितना आप आगे बढ़ते जाएगा उतना ही ज़्यादा आपको मार्केट दिख सकते हैं दिख रहा है प्राइदम भरा हुआ सा यह देखिए यहां कारिगार लगे हुए हैं अपने काम को करने में यह देखिए चल लगे कटाई चिलाई आपके बड़े बड़े से गठे हैं यहां पर लकरियों की और बड़ी बड़ी मसीनों के द्वारा काट किये जाते हैं हुआ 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 है हुआ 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 है तो जैसा कि यहां पर आप दे सकते हैं यह बहुत बड़ी सब मार्केट है इसका नामी है चौका घट यहां के चौकी आप लगेक्र तो कोफ़ तो कबन्कर के यहां मिल जाएस हो पर यृष्ट करते हैं कि काम हो रहा है कि कृण्य चाहित आपको जो आपि बिला कि मिलेंगी लकड़ की काुणwasser और भूरों तो हाँ एक आना बनता ही है मैंने आपको दिखाया चोका घाट मार्केट जो कि हमारे वांशी शहर की चोका घाट छेत्र में है हैना फ्रेंड्स आईए आपको कुछ और भी दिखाते हैं जो तैयार मार्केट ये रेड़ी स्टेडी एंड गो ये पूरा ही तैयार हो चुका है लोडिंग के लिए है ये पूरा एक्जम रेड़ी है लोडिंग के लिए ला चुका है यहां करते हैं यहां पर हर तरीके की चीज़ें मिल को कता हैं लकड़ी से बनती है वो सारी चीज़ें यहां पर आपको फोल लसेल प्रैस मिल जाएंगी किछेंगे बड़ी दुकान और यह देखिए इतना बड़ा यह मार्केट है और यह देखिए इतने बड़े बड़े से यहां पर लकड़ी के गड़े रखे हुए है पूरा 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 प्रोसेस होता है देखिए किते बड़ी बड़ी से मसीने हैं यहां पर यहां पर यह सारा काम होता है बहुत ही मुश्किल और बहुत ही निपोड़ता के साथ सारा काम किया जाता है तो इसी के साथ इस वीडियो के यहीं फैंड करते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो नग्स स्क्राइब शेयर जरूर करिएगा हरल महादेव प्लच मुश्करण और बहुत आ बहुत है भुत व्क्राइब